तो हेलो प्यारे future doctors, we are live on Unacademy NEET live daily. बच्चों ray optics पर हम lenses पढ़ रहे हैं। रिफ्रैक्शन का ये lecture नंबर 5 है, जिसमें आज lenses पर lecture नंबर 2 है। बच्चों lenses हम बेसिक से पहले पढ़ चुके हैं, आज हम lenses को थोड़ा सा और डिटेल में जानेंगे कि क्या इनकी खूबसूरती है और कैसे इन पर बने हुए सवालों को हम चुटकियों में निपटा सकते हैं जी, राइट। सो इस अमेजिंग सेशन को स्टार्ट करने से पहले meet this top team of Unacademy NEET बच्चों, जो आपको आपके ड्रीम कॉलेज तक पहुंचा सकती है। ठीक है जी, चलिए तो देखते हैं जरा यहां पर। आप जानते हैं टीम का हिस्सा जो है, तो बढ़िया जी टीम आपके पास है, राइट। ओके, देखिए जरा यहां पर डॉक्टर सचिन कपूर सर, जिन्होंने एम्स, एआईपीएमटी, डीपीएमटी तीनों में ऑल इंडिया रैंक 1 दिया है। अश्वानी त्यागी सर, जिन्होंने कई सारे सिंगल डिजिट रैंक दिए हैं। Namo Kaul sir and myself Mahendra Singh बच्चों। तो अगर आप इस टीम का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आपको एक काम जरूर करना पड़ेगा, इस चैनल को अभी के अभी SCRIBE कर दीजिए। और मैं आपको साथ ही साथ इस बात पर कॉन्ग्रेचुलेट भी करना चाहता हूं, साथ ही साथ शुक्रिया अदा भी आपका करना चाहता हूं कि आप लोगों के सहयोग से, आप लोगों के प्यार से, आप लोगों के रेस्पेक्ट से बच्चों, हम लोगों ने बहुत ही कम वक्त में 2 लाख लोगों का परिवार कंप्लीट किया है। तो आपको इसका एक बढ़िया सा जो है बच्चों, राइट, शुक्रिया अदा तो बनता ही बनता है। तो फटाफट से चैनल SCRIBE कर लीजिए ताकि इन टॉप टीचर्स का प्यारा सा जो कंटेंट है टॉप टेक्नोलॉजी की मदद से आपको घर बैठे मिल जाए, राइट जी। अब इस पूरी टीम के साथ आप इंटरेक्ट भी कर सकते हैं। अपना फोन उठाइए Unacademy learning app which is the, आप यहां पर फोन उठाकर TELEGRAM App को अपने फोन में इंस्टॉल कर लीजिए बच्चों, और उसके बाद में tiny U R L dot com slash NEET live chat इसको अपने फोन के ब्राउजर में एंटर कर दीजिए, आप हमारे साथ जुड़ पाएंगे। आप लोगों की प्रिपरेशन को एक जबरदस्त लेवल पर ले जाने के लिए बच्चों हम लोगों ने प्लस पर एक प्यारा सा कोर्स स्ट्रक्चर्ड वे में जीरो से हीरो बनाने के लिए एक जबरदस्त कोर्स आपके लिए लॉन्च किया हुआ है बच्चों, जो प्लस पर है। वहां पर उस क्रैश कोर्स के साथ साथ आपको टेस्ट भी मिल जाएंगे, क्विजेस भी मिल जाएंगे, live dedicated doubt clearing session होता है बच्चों। हर 3 क्लास के बाद चौथा एक डाउट क्लियरिंग सेशन है, आपका डाउट रह ही नहीं सकता। मोर पर्सनलाइज्ड वे में not only Unacademy NEET team will guide but as well Kota और दिल्ली के टॉप एजुकेटर्स भी आपको यहां पर मिल जाते हैं। कोर टीम की बात ही अलग होती है, राइट जी। चलिए तो आ जाइए जरा अपना फोन उठाए Unacademy learning app which is the most trending app बच्चों, इसको इंस्टॉल करो। इंस्टॉल करने के बाद में प्लस पे जाना होगा, select NEET category and then get subscription. उसके बाद में मल्टीपल ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है। जो क्रैश कोर्स को टारगेट कर रहे हैं उन्हें सजेशन दूंगा बच्चों, you should go with the 6 month subscription. अगर आप में से अभी कोई 10th standard में है या 11th standard में है, किसी तरह का कोई कंफ्यूजन है, आप मुझसे इंस्टा पर टेली पर बात कर सकते हैं। You should go with the 2 years subscription guys. Use code MSLIVE, जिससे आपको एडिशनल 10% बेनिफिट्स मिलेंगे और भी कई सारे एसोसिएटेड बेनिफिट मिलेंगे और आप अपने इस भाई के साथ इंटरेक्ट भी कर पाएंगे, बात भी कर पाएंगे। चलिए।
ओके ओके श्रीजिता, देखो जरा यहां पर ध्यान से। Achieving your goals will not be easy but it will be worth it. Obvious बात है यार, किसी भी जर्नी को जब हम स्टार्ट करते हैं तो आसान नहीं होता, पथरीले रास्ते होते हैं, चलना आसान आसान नहीं होता बच्चों। लेकिन अगर हम चल पाते हैं और अगर हम पहुंच पाते हैं तो एक ये बहुत बढ़िया जर्नी होती है, बहुत अमेजिंग जर्नी होती है और जबरदस्त आप जो इस प्रोसेस में सीखते हैं, मैं हमेशा कहता हूं end result is not important. हम कई बार क्या करते हैं बच्चों कि जो कुछ भी बन चुका होता है ना, सपोज फॉर एन एग्जांपल कोई भी पर्टिकुलर पर्सन अपनी लाइफ में सक्सेस हो चुका है, वो वहां पहुंच चुका है, तो हम उनके एग्जांपल्स देना स्टार्ट करते हैं कि सी उन्हें देखो वो कहां पर है, इतनी कम उम्र में उन्होंने क्या क्या अचीव कर लिया। लेकिन हम सब ये भूल जाते हैं कि केवल हम एंड रिजल्ट्स पर फोकस कर रहे हैं, हम उन रास्तों पर नहीं देख रहे जो रास्ते उन्होंने अडॉप्ट किए हैं चलने के लिए। तो हमें चलना तो पड़ेगा, तभी हम उनकी तरह वहां पहुंच सकते हैं। तो आप stop seeing the end results बच्चों, इंस्टेड आपको प्रोसेस पर फॉलो करना चाहिए, क्योंकि अगर आपने प्रोसेस सही से फॉलो करी तो एंड रिजल्ट कहीं नहीं गया, वो तो आपका आज भी था, कल भी है और आगे भी आप ही का रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस। एंड आपको पढ़ा दिया गया था lens फॉर्मूला, जो कि क्या होता है, one by V minus one by U is equal to one by F. F is the focal length, V is the image distance, U is the object distance. While using this formula, while using this formula हमें क्या करना होगा, तो we need to put the values along with their sign. हमें यहां पर चीजें उस तरह से डिस्कस करनी होंगी। चलिए आगे खैर और बात करेंगे कैसे बात बनेगी उस पर और विचार कर लेते हैं। यहां पर फोकस ऑफ lens बच्चों, दो तरह के focal length मैंने आपको पढ़ाया था। एक focal length इसका राइट साइड होता है। लास्ट लेक्चर में थोड़ा सा जल्दी जल्दी में बातें करी थी, इसलिए थोड़ा सा रिलेट हो जाए लास्ट लेक्चर के साथ, रिकॉल हो जाए, सारी चीजें उसके साथ हो जाए, ठीक है। देख लेता हूं जरा मैं नजर डालकर कौन कौन आ चुका है। Right, welcome Ahmed, welcome Meenti, welcome Salman, welcome Neha, welcome Faizan, Deepshikha, Beda, क्या बात है, स्मृति, राजा राम, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अभी थोड़ी देर पहले मैं पढ़ रहा था, राजा राम को नींद आ रही थी काफी, नहीं राजा राम, ठीक है, सर्दी के कारण, राइट। वेलकम राजकुमार। चलिए काफी सारे फ्यूचर डॉक्टर्स आ गए हैं। तो यहां पर एक फोकल, focal length दो होती है बच्चों lenses के केस में। यहां पर एक F2 होता है और एक F1 भी होता है, but we are considering secondary focal length बच्चों, मतलब जो सेकंड focal length होता है हम इसको इफेक्टिव focal length की तरह ट्रीट करते हैं और इसी को हम यूज करते हैं बच्चों F की तरह। तभी तो मैंने आपको कहा था कि जो आपका focal length होता है convex lens के लिए वो पॉजिटिव होता है और concave lens के लिए क्या होता है बच्चों, वो नेगेटिव होता है। चलिए जरा अब इसकी अगर हम चेक अगर लगाने जाएंगे तो हम यहां पर चेक लगा सकते हैं। देखो आपने क्या बोला सेकेंड focal length को आप पॉजिटिव कह रहे हैं। अब ये कैसे, इसको प्रूव कर लेते हैं बच्चों। ये जो रेज हैं, दीज रेज आर पेरेक्सियल। अगर ये रेज पेरेक्सियल है तो आपको यू को क्या लेना पड़ेगा सर, इंफिनिटी, मतलब ऑब्जेक्ट कहां पर होना चाहिए, इंफिनिटी पर। तो जब आप इसको चेक करते हो तो इस केस में आपको पता चलता है फॉर्मूले में यू की जगह आप इंफिनिटी रखोगे तो this value comes out to be zero, मतलब वी का वैल्यू एफ के बराबर आ जाएगा। तो हम जो अजम्पशन लेके चल रहे हैं कि सर एफ आपका पॉजिटिव होगा, तो यहां पर बात बिल्कुल सही चल रही है। That is why we are considering focal length. Second वाले को हम focal length कंसीडर करते हैं, फर्स्ट वाले फोकस को हम प्रिंसिपल फोकस नहीं मानते बच्चों। Lens के केस में कहानी थोड़ी सी ध्यान रखिएगा। आप चाहे तो Lens फॉर्मूला से भी आपको प्रूव करके बता देता हूं, एक बार देखिएगा जरा। Lens मेकर्स फॉर्मूला जो हमने पढ़ा था, one by F is equals to, one by F is equals to बच्चों mu two divided by mu one minus one, one by R one minus one by R two. Now ध्यान से सुनना, अगर आप बात करते हैं बच्चों convex lens की, convex lens कैसा होता है, इस तरह का Lens होता है। तो यहां पर इसके लिए आर वन होगा और इसके लिए आर टू होगा। तो आप यहां पर क्या बोलेंगे सर, आर वन होगा आपका मोर देन जीरो, मतलब बेसिकली बोल रहा है बच्चों आर वन आपका पॉजिटिव होगा। R two less than zero का मतलब है वो बोल रहा है आपका आर टू कैसा होगा जी, नेगेटिव होगा। अब सुनना ध्यान से, अगर आर वन आपका पॉजिटिव है, आर टू अगर आपका नेगेटिव है, अगर रेज इंसिडेंट करेगी लेफ्ट साइड से, if rays incident from the left side, तो सीधी सी बात है one by R one positive minus फॉर्मूले में है बच्चों वन बाय आर टू की जगह नेगेटिव आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, so one by R one plus one by R two, ये पूरी पिक्चर मोर देन जीरो आएगी बच्चों। पूरी पिक्चर मोर देन जीरो का मतलब है ये रिजल्ट भी आपका पॉजिटिव होगा। ध्यान से सुनना, मैं ये एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं आपको कि Lens के केस में हम सेकेंड फोकस को क्यों प्रिंसिपल फोकस मान के चलते हैं, ठीक है। सो ये वाली वैल्यू भी आपकी पॉजिटिव आ रही है। अब अगर आप यहां पर देखेंगे तो अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आ गई तो बचा केवल mu two by mu one minus one. अगर आपका mu two, if mu two is bigger than mu one बच्चों, अगर आपका म्यू टू क्या हुआ, बिगर देन म्यू वन हुआ, तो एफ का वैल्यू क्या होगा, पॉजिटिव होगा, जो कि जनरली convex lens के केस में होता है। Mu two is more than mu one, क्योंकि म्यू टू ग्लास होगा, म्यू वन आपका एयर होगा तो बड़ा होता है। तो that is why second principal focus is the second focus is the principal focus. हर एक थियरी यहां पर सपोर्ट कर रही है। अगर आप concave lens के लिए देखोगे तो वही बात यहां पर आपकी वैलिड हो जाएगी। तो यह बात समझनी बहुत जरूरी हो जाती है कि हम क्यों सेकेंड फोकस को प्रिंसिपल फोकस कहते हैं, क्यों हम सेकेंड फोकस के लिए focal length कंसीडर करते हैं, जो कि ऑप्टिकल सेंटर से सेकेंड फोकस तक का डिस्टेंस होता है। तो दैट इज द थिंग बच्चों दैट वी हैव। यहां पर फोकस के और भी अलग-अलग डेफिनेशन है, उन्हें आप देख लीजिएगा और चेक भी करेंगे तो you will come to know. चलिए थोड़े से सवाल कर लेते हैं बच्चों फटाफट से, थोड़े से सवाल थोड़े तेजी से करेंगे, राइट जी।
concave lens, कैसा lens है बच्चों? concave lens. और मैंने आपको एक ही बात सिखाई है, जब से मैंने आपको रे ऑप्टिक्स पढ़ाना चालू किया है, चाहे हमने मिरर्स पढ़े, चाहे हम lenses पढ़ रहे हैं, हम कुछ भी पढ़े, पहले सवाल को पढ़ते वक्त क्या आपको यहां पर कौन सा ऑप्टिकल सिस्टम दिया हुआ है उसे डब्बे में बंद कर लो। मुझे दिया हुआ है बच्चों concave lens, अच्छी बात है, और focal length 20 सेंटीमीटर। मैं इमीडिएटली क्या लिखूंगा पता है? F is equal to minus twenty centimetre, क्योंकि मुझे पता है concave के लिए focal length कैसा होता है, नेगेटिव मैंने लिख लिया। एज ऑब्जेक्ट प्लेस्ड आपका यहां पर u is equal to कितना हो जाएगा, माइनस बारह सेंटीमीटर। ये बात भी पक्की हो गई। U कहां पर होगा बच्चों, मतलब u तो आपको नेगेटिव लेना ही लेना है। Determine the position of image, मतलब आपको v calculate करना है। मैंने आपसे कहा था, मैंने आपसे कहा था बच्चों, ठीक है, कि जब भी कभी आपको lens फॉर्मूला यूज करना होगा तो हम यहां पर यूज करेंगे sir one by F is equal to one by V minus one by U. इस फॉर्मूले में जो जो चीजें हमें पता होती है उन उन चीजों को विद साइन रखेंगे और जिसे कैलकुलेट करना है उसे आप बिना साइन रखेंगे, उसका जो भी साइन होना होगा स्वेच्छा से वो साइन आ जाएगा बच्चों। तो यहां पर आप रखेंगे सर वन डिवाइडेड बाय माइनस आपका twenty is equal to one by V आपको निकालना है, माइनस ये हो जाएगा सर आपका माइनस ट्वेल्व यहां पर। So the thing is this is one by minus twenty is equal to this is one by V, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस एक बटा बारह बच्चों। वी आपको कैलकुलेट करना तो one by V is equal to this is minus का वन बाई ट्वेंटी, ये हो जाएगा सर माइनस का ट्वेल्व। आप सॉल्व करेंगे रिजल्ट आ जाएगा sir one by V is equal to minus, आप यहां पर एलसीएम ले लेंगे कितना, so this is 60 is the LCM. अगर आपने यहां पर 60 एलसीएम लिया, 60 अगर आपने यहां पर एलसीएम लिया तो आप बोलेंगे सर दिस इज बीस या साठ, that is this is minus three. एक मिनट बच्चों, हाँ रफ्तार में धीरे कर लेता हूं, मुझे समझ में आ गया। दिस इज आपका माइनस थ्री और ये हो जाएगा बारह पंचे साठ, मतलब आप इसे बोलेंगे सर दिस इज कितना हो जाएगा सर माइनस का फाइव, दिस इज माइनस का फाइव। तो ये हो जाएगा sir v is equal to कितना आपका माइनस का 60 डिवाइडेड बाय 8 बच्चों, मतलब ये हो जाएगा सर आपका 30 डिवाइडेड बाय 4, 30 डिवाइडेड बाय 4 का मतलब हो गया बच्चों साढ़े सात सेंटीमीटर। तो v is equal to कितना आ जाएगा 7.5 centimetre. C is the correct answer. Yes, और मैं यही देख रहा हूं, यही मैं देख रहा हूं राइट कि काफी सारे फ्यूचर डॉक्टर्स का आंसर बिल्कुल सही आया है। चलिए अमेजिंग गाइस, अब अगला सवाल जरा देखो इसको, थोड़ा सा स्टेटमेंट कंफ्यूजिंग है लेकिन है बड़ा मजेदार सवाल, पढ़ना जरा ध्यान से, थोड़ा वक्त दूंगा आपको, आप ट्राई करिएगा कैसे बनाते हैं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में यह पूछा गया सवाल है बच्चों, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में यह पूछा गया था, एएमयू में, वहां से मैंने इसको उठाया है। तो एएमयू में पूछा हुआ सवाल है, देखिएगा जरा। Figure given below shows a beam of light converging at point P. Beam of light कहां पर कन्वर्ज हो रहा है बच्चों? पॉइंट P पर कन्वर्ज हो रहा है। अच्छी बात है।
When a concave lens, कैसा lens बच्चों? concave lens. मैंने आपसे यही कहा है कि जब भी आप क्वेश्चन पढ़ें तो जो भी ऑप्टिकल सिस्टम है वो पढ़ते ही आप उस ऑप्टिकल सिस्टम को डब्बे में बंद कर लो ताकि आपको काफी सारी चीजें क्लियर हो जाए। focal length उसका दिया हुआ है बच्चों कितना? 16 सेंटीमीटर। concave lens है इसलिए बात स्पष्ट हो गई कि सर ये माइनस सोलह सेंटीमीटर होना चाहिए। Is introduced in the path of the beam at a place O as shown in the figure. यहां पर इंट्रोड्यूस किया गया, सॉरी ये O यहां नहीं होगा बच्चों, ये डैश डैश वाली लाइन जो है यहां पर इंट्रोड्यूस किया गया। Dotted line such that OP becomes the axis of the beam converges at a distance x। यहां पर बीम कहां पर कन्वर्ज हो रही है बच्चों? यहां पर अगर आपने lens इंट्रोड्यूस किया तो उस lens के इंट्रोडक्शन से lens आपका जो इंट्रोड्यूस किया उसकी वजह से बीम कहां कन्वर्ज हो गई? Beam will be converges at x बच्चों। मतलब कि अगर यहां पर कोई lens नहीं था तो ये बीम एक्चुअल में यहां कन्वर्ज हो रही थी, आपने lens रख दिया तो ये बीम कहां पर कन्वर्ज हो गई बच्चों? बीम थोड़ी सी पहले कन्वर्ज हो गई। अच्छी बात है। अब देखते हैं the value of x will be equal to, x का वैल्यू किसके बराबर होगा? क्या तुम्हें यह बात समझ में नहीं आ रही कि सर हम यहां पर इस 12 सेंटीमीटर को क्या कंसीडर कर सकते हैं? This 12 centimetre is exactly will be equal to u, क्योंकि ये जो रेज है ये कहां से आती नजर आ रही है? They are appear to come from this point बच्चों, एक्चुअल में यहां से आती नजर आ रही है। इस सिस्टम के लिए ये आपका ऑब्जेक्ट हो जाएगा और यहां पर v का वैल्यू कितना हो जाएगा सर? V का वैल्यू हो जाएगा आपका प्लस x। आपको f यहां पर माइनस सिक्सटीन दिया हुआ है। Apply the formula one by f is equal to one by v minus one by u. My dear friends, अगर समझ में आ जाए तो बता दीजिएगा कि सर समझ में आ चुका है, नहीं समझ में आए चैट बॉक्स पर मेरी नजर है, बताइएगा जरूर, क्योंकि ये मजेदार सवाल है। यहां पर आप लिखेंगे सर वन बाय माइनस सिक्सटीन, ये हो जाएगा sir one by positive x, because incident ray की डायरेक्शन में, इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में एक्स होगा, दैट इज वाई पॉजिटिव। और यहां पर आप लिखेंगे सर माइनस यू की जगह लिखेंगे बच्चों प्लस बारह, ये भी पॉजिटिव। सर ये क्यों पॉजिटिव? क्योंकि ये भी कहां पर है? इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में। तो आपको x का वैल्यू कैलकुलेट करना है, तो ये हो जाएगा सर आपका one by minus one by sixteen is equal to one by x, और ये हो जाएगा माइनस वन बाई बारह। तो आप यहां पर बोलेंगे sir one by x is equal to, ध्यान से सुनना बच्चों, one by x is equal to ये हो जाएगा one by twelve minus one by sixteen. LCM आप यहां पर लेंगे, सॉल्व करेंगे चीजों को, ठीक है। तो मैं एलसीएम ऐसे ले लेता हूं यार, चलो अगर कंफ्यूजन होती है ना तो यहां पर एलसीएम देखो, कई सारे बच्चों को समझ में नहीं आता कि कॉमन पॉइंट क्या बनेगा। चलो तो ये ले लो 12 इंटू में 16, यहां पर अगर आप करोगे तो सर ये चला जाएगा 16 माइनस 12, 16 माइनस 12 मतलब ये 4 आएगा सर, तो ये हो जाएगा सर 12 और ये हो जाएगा 16। दिस इज कितना आएगा सर 3, 16 मल्टीप्लाई बाय 3 मतलब एक्स का वैल्यू सॉल्व होने पर आ गया बच्चों 48 सेंटीमीटर। कितना आ जाएगा बच्चों एक्स का वैल्यू 48 सेंटीमीटर।
ऑब्वियस बात है यार, अगर पहले यहाँ कन्वर्ज हो रहा था, इससे कहीं गुना ज्यादा आगे जाके ये रेज कन्वर्ज होंगी, क्योंकि यहाँ पर Lens कैसा बोला था बच्चों, यहाँ पर Lens बोला था concave. concave का काम है, concave का काम है चीजों को डाइवर्ज करना। तो जब ये रेज यहाँ पर आएँगी तो they will appear to meet at a point very very far from this P बच्चों। तो देखो ये 12 है और वो कितना आएगा, 48 आएगा, मतलब इससे कहीं गुना ज्यादा आगे आएगा। हमें खैर पता नहीं था, हमें पता नहीं था, इसलिए मैंने डायग्राम में यहाँ पर मान लिया था उसका पॉइंट कि वो यहाँ पर कन्वर्ज करेगा। समझ में आया सबको, एवरीवन? सो आंसर कितना आ रहा है यहाँ पर, 48 सेंटीमीटर। चलिए, था मजेदार सवाल कि नहीं? बहुत बढ़िया, मजेदार सवाल था। तो आपका प्यार, आपकी मोहब्बत यहाँ पर चाहिए पड़ेगी, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। तो ये चीजें आपको समझनी थी कि सर कैसा सवाल था और किस तरह से दिया हुआ है। अब आप यहाँ पर समझिए दोस्तों, आपको ना, आपको बढ़िया तरीके से टेस्टिफाई किया जाएगा, क्योंकि जिस एरा में आप मेडिकल एग्जाम लिखने जा रहे हैं यहाँ पर कंपटीशन बहुत ज्यादा है जी। तो क्रीम जो होगा ना उसी को जो है मक्खन मिलने वाला है, है ना, समझना ध्यान से। मतलब जो अच्छे मेडिकल कॉलेजेस हैं बढ़िया, उसके लिए मेहनत तो लगेगी, तो उलझाने की कोशिश की जाएगी और कैसी उलझन आपके सामने आ सकती है वो प्रिडिक्शन यहाँ पर मेरा देखिएगा। एक Lens है बच्चों जिसमें ये वाला radius of curvature R1 है और ये वाला radius of curvature R2 है। जनरली जो हमने क्वेश्चंस किए हैं उसमें क्या होता है, तो उसमें Lens का रेफ्रेक्टिव इंडेक्स अलग होता है बच्चों, और दोनों तरफ जो रेफ्रेक्टिव इंडेक्स होता है, इस तरफ रेफ्रेक्टिव इंडेक्स म्यू वन है तो इस तरफ भी रेफ्रेक्टिव इंडेक्स यहाँ पर क्या होता है बच्चों, म्यू वन होता है। लेकिन जो सवाल मैंने यहाँ पर लिया हुआ है उस सवाल में left hand side refractive index कुछ और है, right hand side refractive index कुछ और है। तो कैसे सॉल्व करेंगे इस पर जरा आ जाइए। क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन पूछा है फाइंड द focal length बच्चों। सवाल है focal length क्या होगी, ये आपको कैलकुलेट करने के लिए कहा गया। अब आ जाइए जरा, है ना, तो मैं इसको बोलूँगा सर this is surface one, इसको मैं बोलूँगा बच्चों सरफेस वन मतलब एस वन, और मैं इसको बोलूँगा बच्चों सरफेस टू मतलब आप यहाँ पर बोलेंगे सर एस टू। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं लिखूँगा बच्चों कंसीडरिंग, कंसीडरिंग मैं लिख रहा हूँ आपके लिए ध्यान से, considering refraction. My dear friends थोड़ा सा फील करिएगा चीजों को। Considering refraction at S one, surface one पर जब पहला रिफ्रैक्शन होगा, considering and we are assuming one thing कि rays are incident from this side, we are assuming कि rays are going to be incident from this side बच्चों, मतलब रेज कहाँ से इंसिडेंट हो रही है, लेफ्ट साइड से, इमेज किस तरफ बनेगी, right side. This is my assumption, this is my assumption. सवाल ऐसा हो सकता है जिसमें रेज कही जाए कि वो इंसिडेंट कहाँ से होंगी, राइट साइड से, लेकिन तुम्हें तो कॉन्सेप्ट सीखना है। तो यहाँ पर हम बोलेंगे sir considering refraction at S one, तो आपको लिखना पड़ेगा, मैंने क्या सिखाया था, कर्विलिनियर सरफेस पर एक फॉर्मूला हमारे पास होता है बच्चों, कर्विलिनियर सरफेस पर रिफ्लेक्शन के लिए एक फॉर्मूला होता है म्यू टू बाई वी, यहाँ पर minus mu one by U is equal to होता है बच्चों आपका mu two minus mu one divided by R. अगर किसी को याद नहीं है ना तो ये कोने में लिख दिया है मैंने, यहाँ नजरें रखना, जिसपे मैंने आपको सिखाया था साथियों कि म्यू टू क्या है, उस मीडिया का रेफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें रे रिफ्लेक्शन के बाद जाएंगे। म्यू वन क्या होता है बच्चों, उस मीडिया का रेफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें रेज रिफ्लेक्शन के पहले हैं। तो सरफेस वन की अगर मैं बात करूंगा, सरफेस वन की अगर मैं बात करूंगा तो मेरे लिए यहां पर म्यू टू कौन हो जाएगा, तो म्यू टू म्यू टू होगा बच्चों, डिवाइडेड बाय आप यहां पर बोलेंगे सर we one, फिर आप यहां पर लिखेंगे सर माइनस अपनी जगह एज इट इज रहेगा, ये हो जाएगा बच्चों आपका mu one divided by U is equal to आपको लिखना पड़ेगा sir mu two minus mu one and whole divided by आप लिखेंगे आर। आर क्या, आप लिखे आर वन, आर की जगह आप क्या लिखे बच्चों, आर वन लिखे। अब यहां से थोड़ा आगे चलते हैं, अब हम क्या बोलते हैं बच्चों, तो कंसिडरिंग रिफ्लेक्शन एट सरफेस टू, थोड़ा सा यहां पर ध्यान देंगे बच्चों, तो मैं लिख भी दे रहा, लिख भी दे रहा हूं यहां पर, considering, considering refraction at surface two. My dear friends, समझ में आती जा रही है ना सब लोगों को बात? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब अगर आप यहां पर देखेंगे सरफेस टू पर, तो सरफेस टू पर आप म्यू टू की जगह क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे बच्चों mu three, mu three divided by final image मतलब वी, फाइनल इमेज मतलब वी, और आपको लिखना पड़ेगा सर माइनस, रेज कहां से आ रही है, रेज आ रही है बच्चों lens से, मतलब वो म्यू वन की जगह हो जाएगा म्यू टू, और यहां पर you one की जगह हो जाएगा बच्चों वी वन, यू वन की जगह क्या हो जाएगा वी वन। जो इमेज, जो इमेज आपका पहला सरफेस बनाएगा वो एज एन ऑब्जेक्ट काम करेगा दूसरे सरफेस के लिए, तो ये हो जाएगा बच्चों mu three by V minus mu two by V one is equal to, यहां पर लिखना पड़ेगा sir ji mu three minus mu two whole divided by, आप लिखेंगे सर यहां पर R two. Are you getting my point और नॉट एवरीवन? अब दूसरी बात, यहां पर जब आप सुनते हैं तो सर ये रहा आपका इक्वेशन नंबर वन और ये रहा सर आपका इक्वेशन नंबर टू, इन दोनों को ऐड कर दो। तो जब आप ऐड करोगे बच्चों, adding equation number one and equation number two, देखिएगा जरा क्या कहानी आपको मिलती है। जब आप ऐड करेंगे तो एक बात स्पष्ट हो रही है sir, mu two by V one positive, mu two by V one negative cancel out हो जाएगा, तो रिजल्ट आएगा sir mu three divided by V minus आएगा बच्चों mu one divided by U is equal to, ये दोनों एज इट इज एड हो जाएंगे, दिया आएगा बच्चों mu two minus mu one divided by R one और प्लस हो जाएगा sir mu three minus mu two divided by R two. This is the final solution. अब अगर आप यहां पर बोलते हैं कि सर अगर आपने यहां पर ले लिया u को इंफिनिटी, अगर आपने लिया u को इंफिनिटी, अगर रेज इंफिनिटी से आती है तो वी ऑल नोज दैट कि सर वो रेज कहां जाके कन्वर्ज होंगी, वो रेज जाके कन्वर्ज होंगी फोकस पर। इसका मतलब कि अगर मैं यहां पर u को इंफिनिटी लेता हूं तो v का वैल्यू f होना चाहिए कि नहीं, माय डियर फ्रेंड्स?
My dear friends, बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया। सो गाइस, अगर आप यहां पर बात करेंगे तो जैसे ही आप u को इंफिनिटी लिखेंगे, what you have here, तो आपको यहां पर लिखना पड़ेगा, देखिए जरा, तो ये हो जाएगा सर आपका mu three, mu three v की जगह आप लिखेंगे बच्चों f is equal to u का वैल्यू तो इंफिनिटी हो गया और one by something by infinity is zero, तो लिखने की जरूरत नहीं है। तो रिजल्ट आ जाएगा बच्चों आपका mu two divided by mu one whole divided by R one and plus हम लिखेंगे बच्चों mu three minus mu two whole divided by क्या हो जाएगा आपका R two. This is the final formula बच्चों, this is the final formula. अगर lens के दोनों तरफ मीडिया अलग-अलग होता है तो focal length निकालने के लिए ये यूज किया जाएगा। अब यहां पर ध्यान से सुनना बात को, अगर हमने रेज को कंसिडर किया, अगर हमने रेज को कंसिडर किया लेफ्ट से राइट साइड जाते हुए, अगर ये उल्टा होता, रेज अगर कहां से आती, राइट से आती और कन्वर्ज होती लेफ्ट साइड, आपको इस फॉर्मूले में दो चीजें चेंज करने की जरूरत थी। मैं पहले यहां पर लिख देता हूं, if rays incident, if rays कहां से इंसिडेंट हो रही है बच्चों, तो इफ रेज इंसिडेंट, तो आप यहां पर लिखेंगे sir from left to right, L to R incident हो रही है, तो ये फॉर्मूला। लेकिन अगर आपने यहां पर रिवर्स किया तो म्यू थ्री को रिप्लेस करिएगा म्यू वन से, म्यू थ्री को रिप्लेस करिएगा बच्चों म्यू वन से, और आर वन को रिप्लेस करिएगा are to से, आपका आंसर बिल्कुल मैच कर जाएगा दूसरे तरफ से डेरिवेशन के लिए। समझ में आ रहा है कि नहीं एवरीवन? मजा आया कि नहीं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए, तो ये सारी चीजें अगर आपको क्लियर हो गई तो अब आपको मजा आएगा। यहां पर एक सवाल दिया हुआ है, इसको देखो जरा। यहां पर एक सवाल है म्यू टू, मतलब कि जो रेफ्रेक्टिव इंडेक्स है बच्चों lens का, वो आपको यहां पर दिया हुआ है थ्री बाई टू, और जो वाटर का रेफ्रेक्टिव इंडेक्स है वो फोर बाई थ्री। मतलब ये जो lens आपको दिया है इसके लेफ्ट साइड यहां पर एयर है बच्चों, लेफ्ट साइड क्या है आपका, यहां पर एयर है, राइट साइड क्या है बच्चों, तो यहां पर आपका वाटर है, इधर है पानी, इधर है हवा, और बीच में क्या है, ग्लास है। सब पिक्चर में आ गए जी, सब पिक्चर में आ गए। कोई कहते हैं कि सर है ना, अब ये जब पढ़ा देता हूं मैं तो पढ़ाने के बाद में कई लोग फिर कमेंट लिखते हैं, और कई लोग जब ऑफलाइन क्लासेस में होते तो कहते हैं कि सर ये तो हमें कभी पढ़ाया ही नहीं गया, आप कहां से ले आए। अरे लाना क्या था यार, छोटी सी बात है, सोच लो जरा भाई, अगर मीडिया अलग-अलग होंगे तो क्या होगा। तो मैंने कोई बड़ा रॉकेट साइंस चला दिया क्या? अलग-अलग सरफेसेस को कंसिडर करके मैंने बस जनरल फॉर्मूले लगाए और मेरे पास एक रिजल्ट आ गया, उस पर बेस्ड एक सवाल बन गया। चलो, तो यहां पर बोला है magnitude of radii of curvature of the lens are 10 centimetre and 20 centimetre. मतलब ये वाला जो है 10 सेंटीमीटर का radius of curvature है और ये वाला radius of curvature 20 centimetre है। मतलब R1 आपको 10 दिया बच्चों और R2 आपको 20 दिया है। Find the focal length of the rays are incident from. अगर एयर से इंसिडेंट की जाए तो focal length क्या होगा, और दूसरा जब वाटर से मतलब उस तरफ से की जाए तो क्या होगा। चलिए यहां पर पहले वाले का सॉल्यूशन मैं बनाकर दिखाता हूं आपको कि कैसे होगा, ठीक है। और अगर समझ में आ जाए ना, तुम्हें लगे कि यार तुम्हारा भाई तुम्हें इतना जबरदस्त कंटेंट दे रहा है, ऐसी ऐसी चीजें तुम्हें पता रहा है जो तुमने और कहीं नहीं सीखी, तो तुम्हारी मोहब्बत चाहिएगा, तुम्हारा सपोर्ट चाहिएगा, और कमेंट सेक्शन में प्यार भरी बातें और जो ढेर सारी चॉकलेट्स आप देते हैं वो कंसिस्टेंटली मेंटेन रखिएगा बच्चों, क्योंकि उससे ऊर्जा मिलती है। ये जो स्माइल मेरे चेहरे पर रहती है उन्हीं प्यारी प्यारी कॉमेंट्स के कारण रहती है, राइट जी, ठीक है। इनफैक्ट आपको पता नहीं है बच्चों, लेकिन हर दिन जब मैं ऑफिस से अपने घर जाता हूं कार में, तो मैं जो है अपने ऑक्स सिस्टम में, राइट, सारे जो भी वहां पर कमेंट्स वगैरह होते हैं तो मैं प्ले करके छोड़ देता हूं। एक एक कमेंट को प्ले किया जाता है और मुझे बड़ा आ, मतलब आपका जो लव है, जो रेस्पेक्ट है बच्चों, वो बड़ा मजा देता है। तो अगले दिन की ऊर्जा भर देता है वो मेरे अंदर कि अभी घर जाकर लेट नहीं जाना है, घर जाकर सो नहीं जाना है, अभी घर जाकर थोड़ी मेहनत करनी है, क्योंकि कल का लेक्चर और धमाकेदार देना है, ठीक है जी, क्योंकि ये बच्चों ने तुम्हें प्यार भेजा है। दैट्स द थिंग बच्चों। तो यहां पर देखिए जरा, आ जाइए। तो यहां अगर आप देखेंगे तो मुझे क्या सीखने को मिला था कि focal length के लिए मैं लिखूंगा सर म्यू थ्री फाइनल, जिस तरफ कन्वर्ज होगा उसका refractive index divided by F is equal to, formula था बच्चों mu two minus mu one divided by R one is equal to, sorry यहां पर प्लस आएगा बच्चों, और ये हो जाएगा सर आपका mu three minus mu two divided by आप लिखेंगे आर टू। रखो यहां पर along with sign, along with sign रखना पड़ेगा, क्योंकि जब ये फॉर्मूला डिराइव कर रहे थे तब हमने साइन कंसीडर नहीं किया था। तो म्यू थ्री की जगह, म्यू थ्री की जगह रखना पड़ेगा sir four by three divided by F. चलिए एफ तो निकालना है ना, एफ निकालना है, इसलिए इसके साइन की चिंता करेंगे नहीं। म्यू टू की जगह, म्यू टू की जगह रखेंगे बच्चों three by two minus mu one की जगह हो जाएगा वन। आर वन की जगह देखो, अगर रेज इधर से इंसिडेंट किया गया तो R one is considering to be positive, तो ये हो जाएगा बच्चों आपका प्लस टेन, फिर ये होगा सर प्लस म्यू थ्री की जगह रखेंगे sir four by three, mu two की जगह रखेंगे बच्चों three by two and whole divided by R two, मतलब ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी। आप इस मसाले को सॉल्व कर सकते हो कि नहीं बच्चों? This masala can be very easily, ये मसाला बहुत आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। आप इसे सॉल्व करिएगा और आप यहां पर एफ का वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। You can get this value of F बच्चों, ठीक है। लेकिन अगर इसी सवाल को, इसी सवाल को अगर ऐसे किया जाए कि रेज कहां से कंसीडर हो बच्चों, rays are considering from water, मतलब अभी यहां पर इस तरफ से रेज आ रही हैं, these are the incident rays बच्चों। अगर इंसिडेंट रेज पानी की तरफ से आएंगी तो फिर क्या बदलेगा, तो माहौल में क्या क्या चेंजेस होंगे इसको समझाता हूं। तो यहां पर if rays coming from water, if rays कहां से आ रही है बच्चों, तो आप यहां पर लिखेंगे सर कमिंग फ्रॉम, तो आप यहां पर लिखेंगे सर कमिंग फ्रॉम वाटर, तो बढ़िया बात है, पानी से अगर आ रही है तो कन्वर्ज कहां पर होगी, तो आपकी रेज कन्वर्ज होगी म्यू वन की तरफ बच्चों। कहां पर कन्वर्ज होगी, म्यू वन की तरफ। तो याद करो जो स्टेटमेंट मैंने कही थी कि म्यू थ्री को रिप्लेस कर दो म्यू वन के साथ, आर वन को रिप्लेस कर दो are to के साथ, और फिर क्या करो तो मजे करो, सिंपल सी बात है जी। आ जाइए इधर जरा, तो यहां पर हम लिखेंगे sir mu one divided by क्या लिखना पड़ेगा आपको, लिखना पड़ेगा एफ। फिर यहां पर क्या होता था, यहां होता था mu two minus mu one, आपको लिखना पड़ेगा बच्चों mu two minus mu three whole divided by क्या, नीचे आर वन होता था, are to लिखना पड़ेगा, कहां ना रिप्लेस कर दो चीजों को। फिर प्लस यहां क्या होता था फॉर्मूले में, फॉर्मूले में होता था sir mu three minus mu two, तो आपको लिखना पड़ेगा sir mu one minus mu two and whole divided by क्या लिख दोगे आर वन। रखो जरा वैल्यूज, म्यू वन का वैल्यू हो जाएगा वन डिवाइडेड बाय एफ, यहां पर म्यू टू का वैल्यू हो जाएगा बच्चों three by two, mu three का वैल्यू होगा बच्चों four by three, R two का वैल्यू इस बारी, इस बारी रेज कहां से आ रही है बच्चों, राइट से लेफ्ट जा रही है, तो इस बारी जो आपका R2 है, जो आपका R2 है वो प्लस ट्वेंटी लिया जाएगा, जो इस बारी आपका R1 है बच्चों उसे माइनस टेन सेंटीमीटर लिया जाएगा। सो यहां पर आपको बोलना पड़ेगा सर this is आपका plus twenty, R two plus twenty, फिर ये हो जाएगा सर प्लस म्यू वन का वैल्यू वन माइनस म्यू टू का value three by two, R one का वैल्यू हो जाएगा माइनस टेन। इस मसाले को सॉल्व करोगे आपको एफ का वैल्यू मिल जाएगा। बोलो हाँ या ना, मजा आया गाइस? राइट, बहुत बढ़िया। संग्राम, मेघा, दैतारी, दीप, राजेश, बहुत बढ़िया, अमेजिंग अमेजिंग गाइस, अमेजिंग। ठीक है जी, मजा आ रहा है ना? चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं बच्चों लेटरल मैग्निफिकेशन की। सिंपल सी बात है सर, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट जो कि प्रिंसिपल एक्सिस से ट्रांसवर्स डायरेक्शन में रखा हुआ है, प्रिंसिपल एक्सिस से परपेंडिकुलर रखा हुआ है, उसके लिए जो मैग्निफिकेशन होगा बच्चों वो लेटरल मैग्निफिकेशन होगा। हम यहां पर लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन की भी बात करेंगे, एरियल मैग्निफिकेशन की भी बात करेंगे। अगर कोई चीज यहां पर अभी कंसीडर नहीं की गई है तो क्विज में बखूबी मैं इन्वॉल्व कर लूंगा बच्चों। तो यहां पर इसकी हाइट को हम बोलेंगे सर एच नॉट, और ये जो यहां पर इमेज बनेगी बच्चों इसकी हाइट को हम बोलेंगे सर एच आई। हमेशा से ही जो मैग्निफिकेशन है वो क्या रहा है, तो वो रहेगा बच्चों आपका height of image divided by height of object. चलिए जरा एक बात करते हैं आपसे, अगर ये वाला एंगल थीटा हुआ तो ये वाला एंगल भी थीटा होगा, इतनी बात मानते हो कि नहीं? ये जो कहानी यहां से यहां तक नजर आ रही है जिसे आप पी आई कहोगे ये वी के बराबर होगा, और ये जो कहानी यहां नजर आ रही है सर जिसे आप पी ओ कहोगे या ओपी कहोगे, पी ओ कहोगे या ओपी कहोगे, वो यू के बराबर नजर आ रही है। तो अगर आप यहां पर सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगाएंगे, भाई ये भी टेन थीटा ये भी टेन थीटा लगा लो जरा, तो आप लिखेंगे सर इस ज्योमेट्री में tan theta is equal to perpendicular, मतलब आप बोलेंगे sir H naught divided by लिखा जा सकता है सर पीओ, और यही लिखा जा सकता है आपका एच आई डिवाइडेड बाय क्या पी आई। मेरे ख्याल से जब आप वैल्यूज रखेंगे देखो तो पता चलेगा सर ओ ओ प्राइम।
divided by PO is equals to II prime divided by PI along with their sign रखेंगे बच्चों। OOP की अगर हम बात करेंगे तो पॉजिटिव H not, OP की अगर हम बात करेंगे बच्चों तो माइनस U, II की अगर हम बात करेंगे बच्चों प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे बना है इसलिए माइनस HI, और यहां पर PI की अगर हम बात करेंगे तो होगा बच्चों आपका V। फाइनल सॉल्व करने पर हमें पता चलता है सर M का वैल्यू आ जाएगा V by U। M का वैल्यू कितना आएगा बच्चों, V by U आएगा। चलिए अब इस पर बेस्ड थोड़े से सवाल करके इसको समझते हैं कि सर इसको कैसे ट्रीट किया जाए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया निशार अहमद, वेल डन। चलो convex lens, सबसे पहले इसी को डब्बे में बंद कर दो। Convex lens of focal length 15 centimetre, मतलब एक बात स्पष्ट हो गई कि सर इसकी focal length कितनी हो जाएगी, 15 सेंटीमीटर, और कॉन्वेक्स इसलिए पॉजिटिव है बच्चों। हैज ऑब्जेक्ट केप्ट एट 45 सेंटीमीटर, मतलब यहां पर u का वैल्यू भी पता चल गया बच्चों, वो माइनस पैंतालीस सेंटीमीटर होगा। दूसरी बात है, if height of object is 15 centimetre, H naught का वैल्यू आपको 15 सेंटीमीटर दिया हुआ है बच्चों। Determine the position and height of the image. सीधी सी बात है, क्या क्या कैलकुलेट करना है जी, तो v कैलकुलेट करना है और HI कैलकुलेट करना है, उसके लिए मैग्निफिकेशन की जरूरत पड़ेगी। चलिए जरा इसे सॉल्व कर लेते हैं। दो अलग-अलग तरीके होंगे, एक डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड तरीका होता है और एक ऐसे जनरल तरीका होता है, दोनों समझा दूंगा। पहले यहां पर हम करते बच्चों हैशटैग मेथड वन, हैशटैग मेथड वन करते बच्चों फॉर्मूला मेथड, ठीक है, जो कि प्रेफरेबल है। So one by F is equal to one by V minus one by U, this is the formula that we have. Focal length यहां पर पॉजिटिव होगी क्योंकि concave convex lens है बच्चों, तो वन बाय प्लस पंद्रह is equal to one by V मुझे कैलकुलेट करना है, माइनस अपनी जगह रहेगा और यू की जगह मैं रख दूंगा बच्चों minus forty five, minus minus plus हो जाएगा। So one by V is equal to ये हो जाएगा बच्चों वन बाय फिफ्टीन। क्या हो जाएगा बच्चों, दिस इज वन बाई फिफ्टीन, समझना ध्यान से। तो ये हो गया बच्चों आपका वन बाई फिफ्टीन माइनस हो जाएगा सर वन बाई फोर्टी फाइव। तो आप यहां पर लिखेंगे sir one by V is equal to LCM ले लीजिए बच्चों फोर्टी फाइव का, दिस इज हो जाएगा three minus one, that is ये हो जाएगा बच्चों two divided by forty five. So V का वैल्यू आ गया बच्चों पॉजिटिव forty five divided by two centimetre. कितना आ गया बच्चों, positive forty five divided by two centimetre. This is the position. और अगर आप यहां पर मैग्निफिकेशन की बात करेंगे तो we all know that magnification होता है बच्चों v divided by u। V का वैल्यू कितना आया, प्लस का 45 डिवाइडेड बाय 2, और u का वैल्यू कितना था बच्चों, u का वैल्यू था माइनस का 45, u का वैल्यू कितना था बच्चों, माइनस का 45। तो आपको समझ में आ जाएगी सर 45 से 45 यहां पर खत्म होगा, m का value comes out to be minus का 1 बाई टू। m का वैल्यू कितना आया बच्चों, माइनस का 1 बाई टू। मतलब ऑब्जेक्ट जो है वो यहां पर रियल है, इमेज जो है वो भी यहां पर रियल है। इमेज भी क्या होगी बच्चों यहां पर रियल होगी। और साथ ही साथ अगर आप यहां पर देखेंगे बच्चों तो ये एम क्या होता है, ये एम ऐसा भी तो होता है ना बच्चों, एम इज इक्वल टू आपका, एम इज इक्वल टू क्या होता है, H I divided by H naught. इस एम का वैल्यू कितना है बच्चों, माइनस का वन बाई टू। एच आई आपको निकालना है, उसकी वैल्यू रखेंगे नहीं। एच नॉट का वैल्यू कितना रखेंगे सर, पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर उसकी हाइट है, तो ये हो जाएगा सर माइनस का one by two. So H I का वैल्यू आ गया बच्चों माइनस का सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, मतलब कि हाफ हाइट का बनेगा बच्चों, हाफ हाइट का बनेगा। That is the simple concept यार, सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है। तो कई बार क्या होता है कि यह समझना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि सर, जैसे एक सवाल अभी आगे आ रहा है उसी पे चर्चा करते हैं, एक सवाल अभी आगे आएगा उसी में चर्चा करेंगे। अब ये वाला सवाल थोड़ा सा पढ़ते हैं, है ना। मैग्निफिकेशन पर बेस्ड अलग-अलग चीजें कराने के लिए अलग-अलग चीजें लेकर आया हूं आपके लिए। देखिए जरा, a pin length of 2 centimetre, a pin, pin length of 2 centimetre lies along the principal axis. ये बड़ा मजेदार कॉन्सेप्ट है, lies along the principal axis मतलब कि जो आपका ऑब्जेक्ट है उसकी पोजीशन ट्रांसवर्स नहीं है बच्चों, उसकी पोजीशन लॉन्गिट्यूडिनल है। और अगर पोजीशन लॉन्गिट्यूडिनल है तो फिर कैसे आपको उसे एडजस्ट करना है, right. Of a converging lens, यहां पर ध्यान दीजिए, कहने का तरीका अलग लिखा है। कॉन्वर्जिंग lens मतलब ये क्या लिखा है, ये लिखा है आपको ऑप्टिकल सिस्टम कौन सा दिया बच्चों, आपका ऑप्टिकल सिस्टम convex lens होगा। The centre being at a distance of 11 centimetre, pin का जो सेंटर है, पिन का जो सेंटर है बच्चों वो 11 सेंटीमीटर की दूरी पर है from the lens. The focal length of the lens is 6 centimetre, find the size of the image. तो पहले तो सवाल को पढ़कर समझो कि क्या-क्या दिया हुआ है और उनको आप अंडरलाइन कर लीजिए ताकि आपको समझ में आ जाए कि हमें कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन को किस तरह से फॉर्मूले में पुट ऑन करना है। अब दूसरी बात, यहां पर lens कौन सा दिया हुआ है बच्चों, यहां पर आपको lens दिया हुआ है convex lens. कॉन्वर्जिंग का मतलब convex lens होगा, तो मैंने बना लेना बच्चों कॉन्वर्जिंग lens, ये बना लिया, ये देखिए जरा, है ना, बढ़िया बढ़िया बात है, बढ़िया बात है। अब ये बोला है कि यहां पर एक पिन रखी हुई है, यहां पर देयर इज अ पिन बच्चों, और वो जो पिन है, वो जो पिन है उस पिन का जो सेंटर है, उस पिन का जो सेंटर है वो ऑप्टिकल सेंटर से 11 सेंटीमीटर की दूरी पर है। लिखा है clearly the centre being at a distance of 11 centimetre, centre 11 centimetre पर है बच्चों ऑप्टिकल सेंटर से। तो इसका मतलब अगर इसकी लेंथ यहां पर 2 सेंटीमीटर हुई, अगर इसकी लेंथ 2 सेंटीमीटर हुई तो ये वाला जो डिस्टेंस है बच्चों पहले वाला एंड का, सपोज अगर इसको मैं ए बोलूं और अगर इस एंड को मैं बी बोलूं बच्चों, तो आप बोलेंगे कि सर ये जो ए वाला एंड है इसकी दूरी हो जाएगा 10 सेंटीमीटर और ये वाले जो एंड की दूरी है बच्चों, इस वाले एंड की दूरी कितनी हो जाएगी, तो आप बोलेंगे सर 11 प्लस 1 ये हो जाएगा 12 सेंटीमीटर। समझना, इसका जो focal length है बच्चों वो आपको 6 सेंटीमीटर दिया। इसका मतलब अब देखो कहां दिमाग कैसे दौड़ना चाहिए, एक फिजिसिस्ट की तरह दिमाग दौड़ना चाहिए, तेजी से काम करना चाहिए, राइट जी।
नाउ यहां पर देखो जरा, अगर ये आपका जो है 12 सेंटीमीटर है तो ये कितने पर रखा हुआ है बच्चों, 2F पर नहीं है। F का वैल्यू अगर 6 सेंटीमीटर है तो यहां पर एंड बी कहां पर हो चुका है, एंड बी का पोजीशन 2F पर है। और अगर एंड बी का पोजीशन 2F पर है, इसका मतलब कि यहां से, यहां से बिल्कुल 12 सेंटीमीटर की दूरी पर, यहां से बिल्कुल 12 सेंटीमीटर की दूरी पर मुझे क्या मिल जाएगा, एंड बी का डायग्राम मिल जाएगा, बी प्राइम। एंड बी का इमेज कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा, एक काम मेरा आसान हो गया। मुझे कैलकुलेशन केवल किसके लिए करनी है, I need to calculate for this A end only. तो मैं यहां पर लिखूंगा बच्चों फोर एंड ए। किसके लिए लिखूंगा बच्चों, फोर एंड ए। और जब आप इसके लिए बात करेंगे तो आपको लिखना पड़ेगा सर you का वैल्यू हो जाएगा माइनस टेन सेंटीमीटर, एफ का वैल्यू हो जाएगा बच्चों प्लस सिक्स। तो आप लिखेंगे बच्चों one by F is equal to one by V minus one by U, lens formula, simple सा lens formula, right. Okay, so one by F, F का वैल्यू हम लिखेंगे सर वन बाय प्लस सिक्स, ये हो जाएगा सर वन बाय आपका वी माइनस यहां पर आप लिखेंगे सर माइनस का टेन। सो दैट वुड बी, ये हो जाएगा वन बाय सिक्स, ये हो जाएगा बच्चों आपका one by V minus minus plus हो जाएगा बच्चों वन बाय टेन। और यू कैन राइट बच्चों one by V is equal to one by six minus one by हो जाएगा बच्चों टेन। आप यहां पर आसानी से एलसीएम ले सकते हैं बच्चों थर्टी का। थर्टी का अगर आपने एलसीएम लिया तो ये हो जाएगा सर फाइव और ये हो जाएगा sir minus three, that is V का वैल्यू सॉल्व होने पर आएगा बच्चों फिफ्टीन। कितना आ जाएगा सर, पंद्रह सेंटीमीटर। कितना आ गया सर, पंद्रह सेंटीमीटर। मतलब कि अगर ये बारह सेंटीमीटर पर है, अगर ये बारह सेंटीमीटर पर है तो इसका जो अगला हिस्सा है, मतलब जो आपका ए वाला एंड होगा बच्चों वो यहां पर होगा, विच इज आपका ए प्राइम। तो ये होगा डिस्टेंस कितना बच्चों, this distance is fifteen centimetre. Diagram का ब्यूटीफुलनेस आप समझिए, आप, आप क्वेश्चन समझिए, डायग्राम बनाइए, जो जो दिया है मेंशन करेंगे, you come to know that कि सर ये बनेगी यहां पर आपकी पिन, पिन का डायग्राम इस तरह से बनेगा। तो एक्चुअल लेंथ कितनी थी बच्चों पिन की, टू सेंटीमीटर। अगर आप यहां पर देखोगे तो पंद्रह माइनस बारह करोगे तो ये जो लेंथ है बच्चों पिन की कितनी आएगी, तीन सेंटीमीटर आएगी। कितनी आएगी बच्चों, तीन सेंटीमीटर यहां पर ये पिन आपको मिलने वाला है। ओके, हैशटैग से क्या मीनिंग है सर? कोई बच्चा कॉन्टिन्यूअसली दायतेरी निशान पूछ रहा है ये बात, बच्चा हैशटैग से कोई मतलब नहीं है, है ना। मेथड वन है तो वहां पर मैंने हैशटैग मेथड वन बोल दिया, हैशटैग मेथड टू बोल दिया और कोई बात नहीं, ठीक है, दैट्स द थिंग, उसमें मत कंफ्यूज हो यहां पर। चलिए, सो आपको समझ में आया बच्चों कि इसका लेंथ कितना होगा, थ्री सेंटीमीटर। तो find the size of image, size of image कितना हो गया बच्चों, तो साइज ऑफ इमेज हो गया यहां पर तीन सेंटीमीटर का टोटल पिन लेंथ होगा। अब अगर आप यहां पर मैग्निफिकेशन की बात करेंगे तो मैग्निफिकेशन कितना हो जाएगा बच्चों, तो एक्चुअल साइज कितनी थी टू सेंटीमीटर, बनी कितनी बच्चों तीन सेंटीमीटर, मतलब मैग्निफिकेशन अगर आप यहां पर देखेंगे तो एम का वैल्यू कितना हो गया, एम का वैल्यू हो जाएगा मेरे ख्याल से वन पॉइंट M का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों? 1.5 हो जाएगा। डेढ़ गुना बड़ा ये आपका पिन यहां पर बनकर आपको नजर आया है। ठीक है जी, तो पिछले वाले सवाल में सारी चीजें क्लियर थी, इस वाले सवाल में अगर लॉन्गिट्यूडनल ऑब्जेक्ट हो तो कैसे सॉल्व करना है यह भी अगर आपको क्लियर हो गया तो अब एक सवाल और देख लीजिए। An object 2.5 centimetre high is placed in, 2.5 centimetre high का मतलब क्या हो गया बच्चों? H not का वैल्यू आपको दिया हुआ है 2.5 सेंटीमीटर। चलिए बढ़िया बात है। Is placed in front of convex lens, यहां पर क्या है बच्चों, कैसा है ऑप्टिकल सिस्टम? convex lens है। ऑफ focal length कितना बच्चों? 30 सेंटीमीटर। मतलब दूसरी बात मुझे यहां पर क्या दे दी, मुझे यहां पर दे दिया है focal length जिसका वैल्यू है positive 30 centimetre because convex lens है। If the height of image formed is 5 centimetre, if the height of image formed is 5 centimetre, मतलब HI का वैल्यू 5 सेंटीमीटर है। अब एक बात को ध्यान से सुनना जरा, एक बात को ध्यान से सुनना और रिलेट करना कि कैसे हम इसे रिलेट कर सकते हैं। HI का वैल्यू 5 सेंटीमीटर कहा गया है, इसका मतलब यह जरूरी नहीं है कि HI negative होगा या जरूरी नहीं है कि HI positive होगा। It may have both the values. HI positive भी हो सकता है और यहां पर आपका जो HI है, हाइट ऑफ इमेज, वो नेगेटिव भी हो सकता है बच्चों। समझना पड़ेगा यहां पर आपका इमेज रियल बन रहा है या वर्चुअल बन रहा है, क्योंकि जो आपका convex lens है वो दोनों तरह की इमेज आपको दे सकता है। It can give you the real image, it can give you the virtual image as well. तो यहां पर आप सवाल जब आगे पढ़ेंगे तो समझ में आएगा वो रियल के लिए बात कर रहा है या वर्चुअल के लिए बात कर रहा है। तो पूछा उसने find the distance between the object and the image, object और इमेज के बीच का डिस्टेंस कितना होगा। अब यहां पर distance between the object and image पूछ लिया, मतलब यू और वी के बीच का डिस्टेंस आपसे पूछा है। एक बात यहां पर क्लियर हो जाती है साथियों, इस सवाल में यह कहीं पर भी मेंशन नहीं है कि इमेज आपका रियल होगा या इमेज आपका वर्चुअल होगा। What we need to do that, तो यहां पर there is no clear information regarding to the image. Although आप परेशान मत होइए, आपको यह सवाल सिखाने के लिए यहां पर बनाया गया है। तो सवाल में कोई भी एस्पेक्ट हो, कोई भी एस्पेक्ट हो बच्चों, अगर आपसे एग्जामिनर एक परफेक्ट रिजल्ट चाहता है तो वो फिर आपको मेंशन करके देगा कि वो रियल इमेज चाहता है या वर्चुअल इमेज चाहता है। क्लियरली मेंशन अगर नहीं है तो फिर आपके जो एबीसीडी चार ऑप्शंस होंगे, उन एबीसीडी चार ऑप्शंस में से जो वैल्यूज होंगी यू की वो दो होंगी बच्चों एक साथ, दो वैल्यूज एक साथ होंगी। कैसे, चलिए जरा मैं यहां पर आपको बताता हूं। इस सवाल का केस वन हम कंसीडर करते हैं बच्चों, case one we are considering image is real. क्या कंसीडर कर रहा हूं बच्चों? इमेज इज रियल. ये मैंने यहां पर मान लिया, इमेज कैसा होगा आपका? रियल होगा। lenses के केस में जब भी आप यहां पर रियल इमेज की बात करते हैं, आपका वी कैसा होना चाहिए बच्चों? आपका वी होना चाहिए पॉजिटिव। ये पहली बात समझो आप, वी कैसा होना चाहिए बच्चों? पॉजिटिव। एम क्या होता है बच्चों? एम होता है height of image divided by height of object is equal to V by U. ठीक है, चलिए हाइट ऑफ इमेज आपको यहां पर दिया हुआ है बच्चों 5 सेंटीमीटर।
ये कितना है बच्चों, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट आपको यहां पर दिया हुआ है बच्चों 2.5 सेंटीमीटर, ठीक है, इसको भी रखेंगे। V का वैल्यू हमें यहां पर कैलकुलेट करना है और u आपको यहां पर कितना दिया बच्चों, u आपको यहां पर नहीं पता, जब चीजें जिस तरह की हो तो यहां पर आपको नहीं पता तो u का वैल्यू आप लिखेंगे सर वो नहीं पता तो x लिखूंगा, कितना लिखूंगा बच्चों, x। तो v का वैल्यू जब आप सॉल्व करते हैं तो वो आता है सर यहां पर 2x, कितना आता है बच्चों, 2x। अब आप यहां पर क्या सोच रहे होंगे, आप में से कई सारे फ्यूचर डॉक्टर्स ये सोच रहे हैं कि सर आपने यहां पर किसी भी चीज का साइन क्यों नहीं रखा। अब एक बात समझाता हूं, मैंने क्या बोला कि मेरा जो v है वो पॉजिटिव है, मतलब इसमें मैं v को पॉजिटिव लेता, x को मैं नेगेटिव लेता, फिर मैं इस 5 सेंटीमीटर HI को मैं नेगेटिव लेता, H 2.5 को भी मैं नेगेटिव लेता, तो पूरी चीजें सॉल्व करने पर रिजल्ट क्या आता बच्चों, v is equal to positive ही आता। मैं पहले से ही कंसिडरेशन लेके चल रहा हूं कि इमेज इज रियल, और अगर ये कंसिडरेशन मैंने पहले से ले लिए तो मुझे क्लियर हो गई कहानी कि मेरा v पॉजिटिव होना चाहिए, क्योंकि अगर यहां पर lens है बच्चों, यहां पर अगर lens है और अगर रेज लेफ्ट साइड से आ रही है तो वो कन्वर्जन इस तरफ होनी चाहिए, इमेज नीचे बनना चाहिए। ये दिमाग में आपके पिक्चर अगर बन गई तो आपको ये सवाल समझने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो हम यहां पर क्या लिखेंगे, by the lens formula we can write over here 1 by f is equals to 1 by v minus 1 by u लिखेंगे बच्चों। सो 1 बाय focal length आप लिखेंगे sir plus 30, y plus 30, because कैसा है सिस्टम आपका, convex lens. अब समझ में आ रहा है ना मेरी मेथोडोलॉजी, आपको समझ पा रहे हैं बच्चों कि यहां पर मैं ऑप्टिकल सिस्टम को क्यों डब्बे में बंद करता हूं, क्योंकि उसको डब्बे में बंद कर देने से मुझे एग्जैक्टली समझ में आता है कि मुझे focal length को प्लस लिखना है या माइनस लिखना है। इज इक्वल टू ये हो जाएगा सर आपका यहां पर 1 बाय we की जगह आप क्या लिखेंगे, तो v की जगह आपको लिखना पड़ेगा बच्चों ट्वाइस टाइम्स ऑफ x और positive twice times of x, minus आप यहां पर लिखेंगे सर ऑब्जेक्ट तो आपका रियल होगा, ऑब्जेक्ट आपका रियल होगा तो माइनस का x लिखना पड़ेगा ना, ऑब्जेक्ट तो रियल ही होगा, वो वर्चुअल यहां पर नहीं है। सो रिजल्ट आता है बच्चों आपका यहां पर 1 by thirty is equal to this is 1 by positive two x plus ये 1 बाय आपका एक्स आएगा बच्चों। रिजल्ट अगर आप देखेंगे तो ये हो जाएगा सर आपका 1 बाई थर्टी, एलसीएम यहां पर टू एक्स आएगा बच्चों, this is 1 and plus ये हो जाएगा सर 2, तो आप यहां पर बोलेंगे sir this is two x is equal to 3 into में आप यहां पर बोलेंगे सर 30, तो ये कितना हो जाता है बच्चों पंद्रह तिया पैंतालीस, x is equal to 45 centimetre आ गया बच्चों। X is equal to कितना आ गया बच्चों 45 सेंटीमीटर। मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस अगर 45 है, इमेज डिस्टेंस 90 पर होगा, तो दोनों के बीच की दूरी बच्चों, जो सवाल पूछा है उस पर भी ध्यान देना, उसने पूछा है find the distance between object and the image बच्चों। तो अगर यहां पर आपका lens है, अगर यहां पर आपका lens है तो ये ऑब्जेक्ट आपका यहां पर कितने पर होगा बच्चों 45 सेंटीमीटर पर होगा। इमेज कहां पर है आपकी 90 सेंटीमीटर पर, तो ये ड्यूटी, ये जो आपका है ना 90 प्लस 45, ये आपका कंप्लीट आंसर होगा 135 centimetre. 135 centimetre will be the correct answer. Are you getting my point और नॉट? तो जब आप सवालों को पढ़ें तो जरा सचेत रहिएगा, optics है, आसान सवाल आएंगे बच्चों, क्योंकि एक मिनट में सॉल्व होना चाहिए। तो सवाल तो बहुत आसान होंगे, लेकिन आपको उलझाने का काम भी किया जा सकता है, तो please be very careful. Same सवाल है, सेम सवाल है जिसमें हमें जो जो दिया था, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, एक मिनट बच्चों, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट मुझे यहां पर गिवन थी, वो कितनी थी बच्चों, 2.5 सेंटीमीटर। हाइट ऑफ इमेज भी मुझे गिवन थी, वो थी बच्चों 5 सेंटीमीटर। focal length भी मुझे गिवन था, वो था बच्चों 30 सेंटीमीटर। लेकिन इस मसाले में एक चीज जो है उसे हम बोलेंगे बच्चों केस नंबर 2, वो क्लियर नहीं था, और वो क्या थी, तो वो केस नंबर 2 मैं यहां पर बना दे रहा हूं आपके लिए, that is image is virtual. Image कैसी होगी बच्चों, वर्चुअल होगी। तो अगर इमेज आपका वर्चुअल है तो यहां पर m का वैल्यू, या फिर आप यूं कहें कि सर जो v है वो कैसा होना चाहिए sir, v must be negative. लिख लो ऐसे, कहानी बड़ी आसान हो जाती है। रियल इमेज के लिए v positive होना चाहिए था, वर्चुअल इमेज के लिए v कैसा होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। मैं समझा भी देता हूं कैसे, एक डंडा यहां पर बना देते हैं। I have a lens over here बच्चों। अब अगर मैंने ऑब्जेक्ट को यहां पर रखा तो इसका जो इमेज है वो सेम साइड बनेगा बच्चों। ऑब्जेक्ट अगर यहां पर है आपका u, तो इमेज भी सेम साइड बनेगा, मतलब कि इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में ही, इंसिडेंट रे की डायरेक्शन से ऑपोजिट डायरेक्शन में आप अगर यहां पर v को देखोगे तो v negative हुआ कि नहीं हुआ। ये एक्सप्लेनेशन है बच्चों, ये एक्सप्लेनेशन है। देखिए जरा, हर एक बात आपको समझा रहा हूं ताकि चीजें आपको रटनी नहीं पड़े, ताकि चीजें आपको रटनी नहीं पड़े, ठीक है जी, बहुत बढ़िया भाई। आपको यहां पर समझना पड़ेगा कि इमेज रियल है या वर्चुअल, ये कैसे आइडेंटिफाई करें। इस सवाल में इंफॉर्मेशन आपको जो गिवन है उसमें ये पता ही नहीं है कि रियल है या वर्चुअल है, तो आपके ऑब्जेक्ट की सेम सिचुएशन के लिए ऑब्जेक्ट के दो पोजीशन हो सकते हैं बच्चों, वही मैं आइडेंटिफाई कर रहा हूं। तो यहां पर हमने तरीका लगा लिया, तो हम बोलेंगे कि सर ये क्या हो जाएगा, तो जो आपका वैल्यू होता है कि सर एच आई डिवाइडेड बाय आपका एच नॉट, ये एम का वैल्यू होता है, और यही होगा बच्चों आपका वी डिवाइडेड बाय you. जब आप पूरे मसाले को सॉल्व करते हैं तो यहां पर v का वैल्यू माइनस टू एक्स लेना पड़ेगा बच्चों। V का वैल्यू क्या आएगा बच्चों, माइनस टू एक्स। अब इसे सॉल्व करते हैं तो हमारे पास रिजल्ट होता है बच्चों one by F is equal to one by V, one by V minus क्या हो जाएगा बच्चों, वन बाई यू, वैल्यूज रखो, दिस इज प्लस का थर्टी, वन बाई वी का हो जाएगा बच्चों माइनस का टू एक्स, और ये हो जाएगा माइनस एक्स, तो आपका अभी भी माइनस रहेगा भाई, यू तो अभी भी माइनस रहेगा क्योंकि वो भी इंसिडेंट रे से ऑपोजिट डायरेक्शन में मेजर हो रहा है। माय डियर फ्रेंड, सवाल इतना मजेदार है कि आपके कॉन्सेप्ट्स को तगड़े कर रहा है ये। आप ये मत सोचिएगा है ना कि सर हम ये कैसे इतना लंबा करना पड़ेगा क्या, अरे लंबा नहीं आएगा, लेकिन जो सवाल आएगा अगर उसके पीछे की कहानी आप नहीं समझ पाए, अगर आप ये नहीं समझ पाए कि सर रियल और वर्चुअल का कॉन्सेप्ट क्या है, हर बार एम का वैल्यू उठाकर टू थोड़ी ना रख देंगे जी। अगर क्वेश्चन में एम का वैल्यू टू रखा है, एम का वैल्यू टू दिया हुआ है, बट ये मेंशन नहीं है कि यहां पर आपका m पॉजिटिव है या आपका m नेगेटिव है, तो फिर आपको यहां पर थोड़ा सा सोचना तो पड़ेगा। सो दिस इज आपका 1 बाय पॉजिटिव 30, ये हो जाएगा माइनस का 1 बाय बच्चों 2x, ये हो जाएगा सर प्लस का 1 बाय एक्स। सिंपली आप यहां पर 1 बाई एक्स को कॉमन करेंगे, ये माइनस का 1 बाई टू प्लस का 1 होगा बच्चों, सॉल्व होने पर रिजल्ट आ जाएगा sir this is 1 by thirty, ये हो जाएगा सर आपका 1 बाई एक्स और ये रिजल्ट हो जाएगा बच्चों पॉजिटिव 1 बाई टू। तो ये कितना रिजल्ट आता है देखो जरा आप यहां पर, एक्स का वैल्यू आ जाता है बच्चों 15 सेंटीमीटर। एक्स का वैल्यू कितना आता है बच्चों 15 सेंटीमीटर। तो अगर यहां पर ये एक्स का वैल्यू 15 सेंटीमीटर आया बच्चों, एक्स का वैल्यू कितना आया 15 सेंटीमीटर अगर आया, तो आप यहां पर बोलेंगे सर you का वैल्यू कितना होगा, यहां से u का वैल्यू हो जाएगा सर 30 सेंटीमीटर। तो इन दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी, तो दोनों के बीच की दूरी मतलब इस दूरी की बात हो रही है, पंद्रह, 30 में से 15 माइनस करोगे तो 15 सेंटीमीटर बच्चों। तो दो आंसर है, एक आंसर 135 है और एक आंसर आपका 15 है। तो अगर चार ऑप्शन होते, चार ऑप्शन होते तो एक ऑप्शन मान लीजिए ऐसा हो जाता 15 135, अगर आप यहां पर देखते तो ये हो जाता बच्चों 135 15, ठीक है। तो ये दोनों ही फिर सही बोलने पड़ते क्योंकि करेक्ट ऑर्डर मेंशन नहीं है, करेक्ट ऑर्डर मेंशन नहीं है बच्चों कि रियल पहले मानना है या वर्चुअल पहले मानना है, तो फिर यहां पर ये तो दोनों ही सही हो जाते, ठीक है, क्योंकि ये भी distance between the image and object है, ये भी distance between the image and object है। लेकिन अगर रेस्पेक्टिवली बात करके बोल दिया जाए कि पहली इमेज आपको माननी है रियल और दूसरी अगर आपको माननी है वर्चुअल, तो फिर आपका ऑप्शन बी करेक्ट होगा। यह खेला जा सकता है आपके साथ, इसका ध्यान रखना। इस तरह से अगर आपके साथ खेल लिया गया तो आपको यह पता लगाना पड़ेगा कि चीजें कैसी हो रही है और क्या हो रही है। कुछ होमवर्क ले लीजिए बच्चों फटाफट से, ताकि अब आप चीजें यहां पर घर से करके ले आए, ठीक है। अब एक छोटी सी बात यहां पर कर देते हैं हम फटाफट से। वेलोसिटी ऑफ इमेज बच्चों, वी क्या है आपका? V है बच्चों ऑब्जेक्ट इमेज का डिस्टेंस, u क्या है बच्चों ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। अगर आप इसे डिफरेंशिएट करोगे तो ये बनेगा सर माइनस का v स्क्वायर और ये बनेगा सर आपका dv डिवाइडेड बाय dt। ये बनेगा सर माइनस पहले से ही है और एक माइनस फिर से माइनस का वन बाई यू स्क्वायर और ये बनेगा बच्चों आपका du डिवाइडेड बाय dt और f यहां पर कांस्टेंट है इसलिए उसका डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा। तो जब आप यहां पर देखते हैं बच्चों तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फाइनल कहानी बनेगी sir dv डिवाइडेड बाय dt के साथ 1 by v square is equal to 1 by u square into में आ जाएगा बच्चों आपका du डिवाइडेड बाय dt और आप यहां पर लिख सकते हैं sir dv divided by dt that is ये हो जाएगा बच्चों आपका v square divided by u square into में हो जाएगा बच्चों आपका du डिवाइडेड बाय dt। और यहां पर अगर आप देखें इस मसाले को थोड़ा सा अगर ऐसे लिखो तो ध्यान रखिएगा बच्चों, velocity of image, velocity of image, इसको ऐसा लिख रहा हूं बच्चों, velocity of image with respect to lens is equals to ये हो जाएगा बच्चों आपका m स्क्वायर इनटू में हो जाएगा बच्चों velocity of object with respect to lens. Why this is so? Because यहां पर जो आपका v है और जो आपका u है वो lens के ऑप्टिकल सेंटर के रेस्पेक्ट में मेजर किया गया है।
मतलब अगर मैं यहां पर ऑब्जेक्ट और lens दोनों को चला दूंगा तो वेलोसिटीज आपकी चेंजेस हो जाएंगी। कैसे चेंज होगी, क्या चेंज होगी, अगले लेक्चर में मिलेंगे, अगले लेक्चर में मुलाकात करेंगे, तब हम उसमें बात करेंगे बच्चों, ठीक है, ओके जी, बहुत बढ़िया। चलिए कटिंग ऑफ lenses के कॉन्सेप्ट हम पढ़ेंगे बच्चों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अब आपसे अलविदा लूंगा। काफी सारे कॉन्सेप्ट अब हम जो है अगले सवालों में पढ़ेंगे, combination of lens and everything. General information guys जो कि आपको मिस आउट नहीं करना चाहिए। Majority of people are taking plus subscription क्योंकि वो चाहते हैं उनका भविष्य सिक्योर हो, हो भी क्यों ना, क्योंकि इतने कम प्राइसेस में इतनी बढ़िया जो चीजें मिल रही है, टेस्ट भी मिल जा रहे हैं, क्विजेस भी मिल जा रहे हैं, टॉप एजुकेटर्स का डायरेक्ट एक्सेस मिल जा रहा है बच्चों, पर्सनल एक्सेस मिल जा रहा है, फोन पर बातें कर पा रहे हैं वो बच्चे, राइट। तो आप जाइए बच्चों and select for six month subscription, use code MSLIVE, जिससे आपको एडिशनल बेनिफिट्स मिलेंगे और भी कई सारे एसोसिएटेड बेनिफिट्स मिलेंगे। किसी भी तरह की अगर कोई प्रॉब्लम है आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, पूरी टीम में से किसी भी मेंबर को कांटेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं बच्चों। अगर आपका कोई फ्रेंड जेई की प्रिपरेशन कर रहा है, tell them to become a part of Unacademy JEE family. अगर कोई छोटा बच्चा जो कि अभी फाउंडेशन में है, तो जो एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड आज आपको सिखाया है वो आपको यहां पर फॉलो करना है। तो आप तो इस क्वालिटी एजुकेशन को एंजॉय कर ही रहे हैं, आप अपने फ्रेंड सर्कल में भी इसे पहुंचाइए और जल्दी से इस जर्नी को, इस यात्रा को एक सफल, एक बहुत बड़ी परिवार में बदलना है बच्चों। दो लाख तो हम हो ही गए, लेकिन हमें बहुत बड़ा परिवार और आगे चल के बनना है जी। So let's crack it guys and make it guys. तो यहां पर ध्यान रखिएगा, SCRIBE करना ना भूलें। अब आप में से जितने भी लोग अभी देख रहे हैं जिन्होंने चैनल SCRIBE नहीं किया, तो इस प्यारी टीम का बेनिफिट आपको तब मिलेगा जब आपने इस चैनल को SCBRIBE किया है और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करिए बच्चों।